नमस्कार। चलिए आज कलर्स की बात करते हैं, आज रंगों की बात करते हैं। देखिए, कलर्स जो होते हैं ना, वो हमारी माइंड और सोल पे बहुत मेजर इम्पैक्ट डालते हैं। कलर्स हमारे इमोशंस दर्शाते हैं, कलर्स हमारी मानसिकता दर्शाते हैं। आप डिफरेंट कलर्स यूज़ करते ही आप कहीं की पॉजिटिविटी बढ़ा सकते हैं या कहीं की नेगेटिविटी भी बढ़ा सकते हैं। और कलर्स से ही हम एलिमेंट्स को भी डिफाइन करते हैं, जो हमारे 5 तत्व होते हैं, earth, water, air, fire, space. कहीं पे अग्नि जल तत्व हमें कम करना है तो हम उस प्रकार के कलर्स यूज़ करते हैं। कहीं पे हमें मान लीजिए जल तत्व बढ़ाना है तो हम उस प्रकार के कलर्स यूज़ करते हैं। तो कलर्स से बेसिक लेवल पे डिज़ाइनिंग में भी आप बहुत सारी चीज़ें चेंज कर सकते हैं और रेमेडीज़ भी की जाती हैं रंगों से। चलिए शुरू करते हैं हम अपनी बेसिक डायरेक्शंस के साथ। सबसे पहले बात करते हैं उत्तर दिशा की, नॉर्थ डायरेक्शन की। देखिए, नॉर्थ का जो कलर होता है ना, वो होता है हरा, ग्रीन, क्योंकि नॉर्थ जो है वो मर्करी का भी स्थान होता है, वो बुध ग्रह का भी स्थान होता है। तो आप इस तरीके से भी रिलेट कर सकते हैं। और आप ऐसे भी रिलेट कर सकते हैं कि जो नॉर्थ है उसका जो तत्व होता है वो जल तत्व होता है। तो नॉर्थ का जो रंग होता है वो हरा और नीला रंग होता है। आप अगर अपना कोई रूम पेंट करा रहे हो या आप कहीं पे कोई नई डिज़ाइनिंग कर रहे हो तो आप इस प्रकार के रंग को नॉर्थ में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक बात आपको ज़रूर बता दूँ, जब हम लोग डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शंस में कलर्स की बात करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको अपना जो घर है या आपको अपना जो ऑफिस है वो रंग बिरंगा बनाना है। ऐसा नहीं है यहाँ हरा करिए, यहाँ पीला करिए, लाल करिए, यहाँ पे काला करिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कलर्स जो है वो बहुत तरीके से इन्हांस किए जा सकते हैं। आप अपने पूरे घर को ऑफ वाइट रख सकते हैं, क्रीम रख सकते हैं, वाइट रख सकते हैं, और फिर आप अपनी फर्निशिंग्स में, पर्दों में, चादर में, आर्टिफिकेट्स में, पेंटिंग्स में आप उन कलर्स को इन्हांस कर सकते हैं। तो जैसा कि हम अब नॉर्थ की बात कर चुके हैं, अब मैं आपको बताती हूँ नॉर्थ ईस्ट के बारे में। नॉर्थ ईस्ट का जो रंग होता है उसमें पीला भी आ जाता है नीले रंग के साथ और हरे रंग के साथ। इसका मतलब है green family, blue family and a little yellow family भी नॉर्थ ईस्ट का जो है वो पार्ट होती है। अगर आपके नॉर्थ ईस्ट में बच्चों का कमरा आता है तो उसमें जो पीला रंग होता है, जो सनफ्लावर येलो कलर होता है, वो बहुत ही अच्छा रंग माना गया है बच्चों का कंसंट्रेशन बूस्ट करने के लिए। तो इसीलिए अगर आपके नॉर्थ ईस्ट में मान लीजिए पूजा रूम है तो आप उसमें येलो कलर यूज़ कर सकते हैं, आप उसमें वाइट कलर यूज़ कर सकते हैं। इन कलर का उपयोग करने से जो नॉर्थ ईस्ट की जो पॉजिटिविटी है, जो सकारात्मक ऊर्जा होती है नॉर्थ ईस्ट की, वो बहुत बढ़ जाती है।
अब बात करते हैं ईस्ट की। ईस्ट होता है हमारे सूर्य, ईस्ट होते हैं हमारे सन के कलर्स। सो ईस्ट में हमारे जो कलर्स हैं वो टुवर्ड्स रेड की तरफ आ जाते हैं। येलो कलर आता है, वाइट कलर आता है, रेड ऑरेंज कलर आते हैं, टेराकोटा कलर्स आते हैं। ये सारे जो कलर्स हैं ये हमारे ईस्ट के कलर्स होते हैं। तो अगर आपको ईस्ट के कमरे में या ईस्ट की वॉल को पेंट करना है तो आप इस प्रकार के कलर्स यूज़ कर सकते हैं। ईस्ट के बाद आता है साउथ ईस्ट। देखिए साउथ ईस्ट जो है वो अग्नि है। अग्नि के क्या रंग होते हैं? लाल, पीला, ऑरेंज, ब्रॉन्ज, गोल्डन, ये सारे जो कलर्स होते हैं ये साउथ ईस्ट के कलर्स होते हैं। परंतु अगर मैंने बोला लाल तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने अपनी पूरी दीवार लाल कर ली, क्योंकि याद रखिए कलर्स अगर बहुत ज़्यादा, ये जो ब्राइट कलर्स होते हैं अगर आप उसको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में किसी बड़े एक एरिया में यूज़ करेंगे तो उसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी होते हैं। रेड कलर जो होता है वो प्यार का रंग होता है, लव का कलर होता है, परंतु वही रंग जो है वो आपका गुस्सा भी दर्शाता है, आप में क्रोध भी लाता है। तो अगर आप इन रंगों को यूज़ कर रहे हैं तो आप इनको थोड़ा देख के यूज़ करिए, कम क्वांटिटी में यूज़ करिए, थोड़ा यूज़ करिए। आर्टिफिकेट्स आप उन चीज़ों के यूज़ कर सकते हैं, पेंटिंग्स उन कलर्स की आप यूज़ कर सकते हैं। साउथ ईस्ट के बाद बात करते हैं साउथ की। साउथ का जो रंग होता है वो भी लाल होता है, उसमें आप रेड, ऑरेंज और थोड़ा सा ब्राउन भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। साउथ के बाद जो साउथ वेस्ट होता है अर्थ एलिमेंट होता है। तो जितने भी हमारे ब्राउन फैमिली के जो कलर्स होते हैं, dark brown, light brown, navy blue colour भी जो है वो साउथ वेस्ट का भी कलर होता है। इसके अलावा आप साउथ वेस्ट में येलो कलर भी यूज़ कर सकते हैं। येलो कलर का यूज़ करना साउथ वेस्ट में बहुत शुभ माना गया है। वेस्ट के जो कलर्स होते हैं उसमें हमारे इन कलर्स के साथ जैसे कि ब्राउन और येलो कलर के साथ आप थोड़ा सा ग्रीन कलर भी यूज़ कर सकते हैं। नॉर्थ वेस्ट जहाँ से स्टार्ट होता है, मान लीजिए आपका कोई नॉर्थ वेस्ट रूम है तो उसमें आप ग्रीन कलर यूज़ कर सकते हैं, उसमें आप येलो यूज़ कर सकते हैं, उसमें आप थोड़ा सा ग्रे या ब्राउन का भी टिंच ला सकते हैं। सो मैंने आपको हर एक डायरेक्शन की जो है वो बहुत सारी फैमिली ऑफ कलर्स बताई हैं। देखिए जब जैसे मैंने बोला हरा रंग, तो इसका मतलब ये नहीं है हरा रंग, हरे रंग में भी आपको हज़ारों रंग मिल जाएंगे, लाइट कलर्स मिलेंगे, डार्क कलर्स मिलेंगे। अब कैसे आप उन रंगों को यूज़ करते हैं ये आपके ऊपर निर्भर करता है। इनके साथ ही एक हमारा सेंट्रल एरिया होता है जिसे कि हम ब्रह्मस्थान कहते हैं। ब्रह्मस्थान के रंग हमेशा हल्के होने चाहिए, हमेशा बहुत ही कूल कलर्स होने चाहिए। तो मैं हमेशा यही मेरा रिकमेंडेशन रहता है कि ब्रह्मस्थान में आप लाइट क्रीम कलर लगाइए। जो क्रीम रंग होता है या जो बहुत ही लाइट कलर्स होते हैं, सफ़ेद रंग होता है, वो ब्रह्मस्थान की जो एनर्जीज है उसको और बेहतर कर देता है। तो अगर आप रंगों को इन प्रकार की डायरेक्शंस के साथ आप यूज़ करेंगे तो देखिएगा आपकी जो घर की जो पॉजिटिविटी है, या आपके घर में जब आपको घर में आप घुसते हैं तो एक जो आपके मन में खुशी होती है वो कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करिए, बेल का बटन ज़रूर दबाइए, आपको पता लगेगा मेरा नेक्स्ट वीडियो कब आने वाला है। इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद। जय हिंद।